सात्यों, कुरुशी सुधारों से जुड़ा एक और जूट फैलाया जा रहा है A.P.M.C. याने हमारी मंडियों को ले करके हमने कानून में क्या किया है? हमने कानून में किसानों को आजादी दी है, नया विकल्प दिया है अगर देश में किसी को साबुन बेच रहा हो, तो सरकार ये तय नहीं करती कि सिर्फ इसी दुकान पर बेच सकते हो अगर किसी को स्कूटर बेच रहा हो, तो सरकार ये तय नहीं करती कि सिर्फ इसी डीलर को बेच सकते हो लेकिन पिछले 70 साल से सरकार किसानों को ये जरूर बताती रही है कि आप सिर्फ इसी मंडी में अपना अनाज बेच सकते हो मंडी के अलावा किसान चहा कर भी अपनी फसल कहीं और नहीं बेच सकता था नए कानून में हमने सिर्फ इतना कहा है कि किसान अगर उसको फाइदा नजर आता है तो पहले की तरह जाके मंडी में बेचे और बाहर उसको फाइदा होता है तो मंडी के बाहर जाने का उसको हक मिलना चाहिए उसकी मर्जी को क्या लोक तंद्र में मेरे किसान भाई को इतना हक नहीं हो सकता है अब जहां किसान को लाब मिलेगा वहाँ वो अपनी उपज बेचेगा मंडी भी चालू है मंडी में बेचा करके बेच सकता है जो पहले था वो भी कर सकता है किसान की मर्जी पर करेगा बल्कि नए कानून के बाद तो किसान ने अपना लाब देखकर अपनी उपज को बेचना शुरू भी कर दिया है हाली में एक जगे पर धान पैदा करने वाले किसानों ने मिलकर एक चावल कमपनी के साथ समझोता किया है इससे उनकी आमदनी 20 प्रतिशत बड़ी है एक और जगह पर आलू के 1000 किसानों ने मिलकर एक कमपनी से समझोता किया है इस कमपनी ने उन्हें लागत में 35 प्रतिशत जादा की गारंटी दी है एक और जगह की खबर में पढ़ा रहा था जहां एक किसान ने खेत में लगी मिर्च और केला सीधे बाचार में वेचा तो उसे पहले से दो गुनी कीमत मिली आम मुझे बताईए देश के प्रतिशत किसान को ये लाप ये हक मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए किसानों को सिर्फ मंडियों से बात कर बीते दसकों में जो पात किया गया है ये क्रिशी सुधार कानून उसका प्रायस चीत कर रहे हैं और मैं फिर दोड़ाता हूं नए कानून के बात छे मेने हो गया कानून लग हो गया हिंदुस्तान के किसी कौने में कहीं पर भी एक भी मंडी बंद नहीं हुई है फिर क्यों जूट फेलाए जा रहा है सच्चाई तो यह है कि हमारी सरकार एपी एमसी को आदूर रुख बनाने पर उनके कंप्यूटी करान पर पान्सो करोड रुपिये से ज़्यादा खर्च कर रही है फिर ये एपी एमसी बंद किये जाने की बात कहां से आई